वाहि ग्रुजी का खाल साव वाहि ग्रुजी की फते मैं अज जो विशेत गल करन जा रहे हैं वो अजदे समय विच एनना संगीन हो चुकिया कि मैं मानदा उसनार सारी लखाई विच एक नफरत दा ही संदेश जा रहे हैं एक एहजय संगीन मुद्धा जिसनार सिर्फ एक मनुख दुज्य मनुख दा वैरी ही बनदा जा रहे है तुसी सारे इसनार जानूँँँ शायद कुछ समझ भी गए होंगे मैं किस बारे गल कर रहे हैं एक अल्य जी ऐसारस दे पड़का उब्यान ना दी अते सिखां दा उना दे वरुद्र स्पॉंड करन दी सब तों पहला मैं अपनी पहचान दास देयां मैंनू कोई एक पार्टी दा या किसे एक तर्म तक सीमत ना करयो मेरे वीरो मैं अज ओस गुरु नानक दा सिख बोल रहे हैं जिसने पूरी लुकाई विच सिर्फ एक परमातमा होन दा संदेश दता जिसने उच नीच दा पेदम टौन लई सब जोत तेरी जग जीवना मैं ओस गुरु नानक दा सिख बोल रहे हैं जो सिर्फ सिखांदा ही नहीं मुसलमाना दा पीर अते हिंदूआ दा ब्रम गयानी वी सी जिसने मक्के विच जाके जे काजी नू सच बुलन लई अते मंदर विच जाके पंड़त नू पकांड तयाके अपने अपने तर्म विच पर पक्खोन ली के हासी परफसोस अज एह मुसलमाना दा पीर ते हिंदूआ दा ब्रम गयानी ते सिखांदा प्रथम गुरु सिर्फ आपसी चगड़ें दा शिकार होके रह गया जिस इकोंकार दा इस गुरु ने संदेश दे के फलाण ली के हासी उसनों असी नजर अंदाज करके हत्था विच करपाना फड़ लियां अत एक दुझे दे सिर्लाण ली तियार होगे है SRS दे वड़े शर्दालू अखवाण वाले जो ब्यान बाजियां करदेने मैं मान दा हां के ए साड़े हिंदू वीर होई नी सकते एता कोई फुट पवाण लाडे बहरूपी ने जो सिर्फ कैमरेया ते ब्यान देन जोके ने जे सच्चे होन ता सामने जरूराओन मैं बेंती करदा हां एह जे कटिया ते पड़ काउ सोच रखन वाले आपदे ना समझ वीरानू के जदों पाई ही अपने कारविच कंदा घडियां कारन लाग जान ना ता गुआंडी भी मुश्कल वेले उना दा साथ देन तो तराओं देने मैं हराना के एना ने सिखानू अपना वैरी समझ लिया क्यों सिखान दे जजबाता ना खेड़ना एना ने अपना मनपसंदा खेड बना लिया क्यों थो नू कोई होर तार्म तार्म नहीं दिखदा ओ मेरे पोड़े वीरो जरा इतिहास दे चाती मारो ए ओही गुरु नानक फeder ब utilized ने सिखने जीना ने एक पंदत दी बोद्धि अते जनइवी दी रख्या करते अपना शींस चांदनी चॉंक रवाता सी हिंदू तर्मनू भचाओन दे खातअट हिंदू तर्मनू भचाओन दे खातार हिंदू आथिंदूलान दी हिंदू धिक डोरी बचाओन दे पंदतानों मजबूर करता हैसी, क्योंकि ऑव समय दे स्कॉलर मनने जान दे ही, ऑव مान दे सी जे पंदतानों में अपने तार्म विच करना था, सारी हिंदू लुकाई मेरे मुसल्मान बनजेगी, क्यों ? क्योंकि हिंदूस्तान विच बहुमत हिंदुआ दढ़ता है कोई अस जबाती मनुखने। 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 एलागू अपने ते भी हुंदा मित्रो हाथ विच करपाना फ़र के बंदर सेना नू विखाण वाड़े हो मैं बंदर हरेक उसनू समझदा जिस दी सोच मूर खाण या संतान दी सोच ते पहरा दे आंगे कहन वाड़े हो मैं हाथ जोड के बेंती करदा के पहला संतान दी सोच नू करे जाके पढ़ो ते विचारो करपान दा इस्तिमाल किसे मजलूम दा सिर लौन ले वरतना संतान दी सोच नहीं सी किसे दी तिखी टिपनी सुनके अपपे चो बाहर हो जाना एक मूर्खत ता दी ही निशानी है करपान तो वड़ी ताकत हुन दी है मेरे बीरो जबान अपपे तो बाहर होन तो पहला सनू चाही दैसी केसी प्यार नाडोना नू सही ते गल्त दास दे पिंडरा वालेया दी सोच सी हरे एक सिख पहला पका सिख बने अमरित शके कि एह खालिस्तान जिंदावाद दे नारे लगाण वालेया ने एह सोच पहला अपनाईया कि एह ना नारे लगाण वालेया ने अपने केस संबाले ने कि एह ना ने हरेक मनुख विच बरमातमा जी एक जोत वेखीया कि एह नतने अमदेतार नी हैगे ने पहला अपना रूप तापा सवार लीए मित्रो दूझे नू फेर जोदन चलेओ ते बेंतिया मेरी पिंडरावालेयां जीदी सोचते पहरा दे आंगे ठोक के दे नारे लाके गल्प मैसेज कतले आम दा इस दुनिया विच नाखलारो बहुत उची ते सुची सोच सी संता दी पहला उसनू विचारो ते उसते फिर खरे उतरे हो मैं कोई बहुत ग्याननी नहीं है आम बड़े-बड़े लेक्चर दे रहे हैं मेनू माफ करे हो कोई बोड़ा मेनू तर्म ग्रंथा ना ग्यान वी निया पर एनक विश्वास जरूरा चाहे गीता होवे चाहे कुरान कोई भी तर्म नफरत दा संदेश जग्त विच फलोंडली नहीं कह सगदा कोई भी ग्रंथ किसे नू तक्के नाड़ अपने तर्म विच ले ओंडली मजबूर नहीं कर सगद कोई गल्गालत लगी होवे जरूर मेनू ताड़ना करे हो जी मेरा नाम आम रिदपाल सिंग ते मेरी इमेल आइडिया a.sing511.gmail.com मेरी यां गल्तियां ते जरूर चंदना पौना आते मेरे इस मेसेज नू करपा करके उना तक जरूर पहुंचदा करना जो पढ़का उब्यान दन देने धोर कोई सुने ना सुने में नू इनना फर्क शायद नहीं पाऊगा पर इनू इनक शेर जरूर करते हो कि जो भी को यह नू मेसेज सुनके इह उना तक जरूर पहुंचाए जो गल्त समझ के सिखानू गल्त ब्यान देई जान देने बस एनियाक बेंती सी जी बहुत बहुत अनवाद सुनन ली वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते